जून का महीना, भयंकर गर्मी का महीना, और गर्मी की इस दोपहर में मिल जाए मट्ठे में पड़ी हुई ये बेसन की पकौड़ियाँ, करारे प्याज के छल्ले और सुंदर सुनहरी सौंठ के साथ सजी हुई। मज़ा आ जाए। जितनी ये देखने में सुंदर, उतनी ही खाने में tasty और बनाना बेहद आसान। मट्ठे का बहुत बढ़िया यूज़ है ये मट्ठे में पकौड़ियाँ बेसन की। शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। इसके मेन इंग्रेडिएंट आपको चाहिए मट्ठा, एक लीटर मट्ठा बढ़िया क्वालिटी का गाढ़ा गाढ़ा, जिसमें आपको आधा लीटर पानी भी डालना होगा। चाट मसाला आपको चाहिए एक एक चम्मच दो जगह, दो बार डालेंगे, बेसन में भी डालेंगे और मट्ठे में भी डालेंगे। नमक चाहिए आधा आधा चम्मच दो जगह। बेकिंग सोडा केवल एक जगह चाहिए आपको बेसन में डालने के लिए, वन फोर्थ टी स्पून, एक चौथाई चम्मच, आधा आधा चम्मच दो जगह लहसुन अदरक का पेस्ट। टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो यूज़ ना करें। आधा आधा चम्मच दो बार चाहिए आपको रेड चिली पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, 200 ग्राम के लगभग चाहिए बेसन, और साथ में चाहिए एक मीडियम साइज़ की प्याज। इस प्याज को आपने बहुत पतले पतले पीसेस में काट लेना, आप चॉप कर लेना इसे पतला पतला। साथ में आपको चाहिए तीन चार हरी मिर्च, देसी वाली चरचरी वाली हरी मिर्च लीजिए। ये देखने में सुंदर नहीं होती, छोटी होती, चिड़ी मुड़ी होती है, हाइब्रिड मत लीजिए। और इस हरी मिर्च को भी आपने छोटे छोटे पीसेस में काट लेना है। साथ में आपको चाहिए हरा धनिया, दो तीन रुपए का हरा धनिया या बीस पच्चीस ग्राम। इस हरे धनिए को भी आपने बहुत पतला पतला काट लेना है, छोटा छोटा काट लेना है। तलने के लिए चाहिए आपको कोई भी कुकिंग ऑयल, हम यूज़ करते हैं पीली सरसों का तेल, एकदम अनप्रोसेस्ड। बेसन की तैयारी करते हैं। बेसन में डाला आपने नमक आधा चम्मच, आधा चम्मच ये डाली आपने लाल मिर्च, एक चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, ऑप्शनल है, आप चाहें तो लहसुन अदरक का पेस्ट ना डालें। और ये वन फोर्थ टी स्पून, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा, खाने का सोडा, मीठा सोडा। थोड़ा सा पानी डालकर इसे घुमाइए, एक ही डायरेक्शन में आपको घुमाना है, बिल्कुल एक ही डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में नहीं चलाना है। थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते रहिए, एक ही डायरेक्शन में इसे घुमाते रहिए और इस तरह ये बन जाएगा बिल्कुल एक स्मूथ पेस्ट। बीच बीच में थोड़ी बहुत कुछ गांठें, कुछ लंप आपको दिखाई दें, इसे आप किनारे से रगड़ कर तोड़ दीजिए, बर्तन के किनारे और चम्मच से रगड़ कर इसे तोड़ दीजिए। एक ही साइड में घुमाते घुमाते ये बन जाएगा एक स्मूथ क्रीमी पेस्ट। अभी ये गाढ़ा है, पकौड़ी बनाते समय इसे थोड़ा सा हम पतला करेंगे और इस बेसन को आपने छोड़ देना है कम से कम एक घंटे के लिए। देखिए काफ़ी गाढ़ा है ये, अभी थिक है। थोड़ा सा पानी अभी डाल लेते हैं, बाकी पानी आगे बाद में डालेंगे। एक घंटे से लेकर दो घंटे के तक आपने इसे स्टैंड में रख देना है, अनडिस्टर्ब रख देना है। अब ये गाढ़ा है, फिर इसे पतला करेंगे। मट्ठा तैयार करते हैं। मट्ठे एक लीटर मट्ठा है, गाढ़ा वाला मट्ठा आप लीजिए और उसमें डाल दीजिए लगभग आधा लीटर पानी। बहुत गाढ़ा नहीं होना चाहिए मट्ठा, वरना ये पकौड़ियों के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा। आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है ये और आधा चम्मच इसमें नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच चाट का मसाला सबको आपने पानी में घोल लेना है और फिर इसे बहुत बढ़िया वाली, महीन वाली, बारीक जाली वाली छलनी से छान देना है अपने मट्ठे में। कोई भी पार्टिकल मट्ठे में नहीं जाना चाहिए, वरना खाते हुए ये गले में फंसता है और खांसी उठा देता है। बेसन को एक घंटे से ज़्यादा हो चुका है रखा हुआ, बेसन में मिला देते हैं कटे हुए प्याज, हरी मिर्च और हरा धनिया। हल्के हल्के से इसे एक डायरेक्शन में घुमाना है। इस बार बहुत ज़्यादा नहीं घुमाना, बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं है। थोड़ा सा पानी डालकर इसकी कंसिस्टेंसी पतली कर लेते हैं। गाढ़े बेसन से बनी हुई पकौड़ियों के अंदर गांठ रह जाती है और वो कच्चा भी रह जाता है। पतले बेसन से बनी हुई पकौड़ियाँ एकदम जालीदार होती हैं अंदर तक। साथ ही साथ तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीडियम फ्लेम, ताकि पकौड़ियाँ अंदर तक पूरी तरह से पक जाएँ। बहुत तेज़ गर्म तेल में आपने इन्हें छोड़ दिया, ऊपर से एकदम सुनहरी हो जाएँगी, लाल हो जाएँगी और अभी अंदर तक हीट पहुँची भी नहीं है, अंदर से कच्ची रह जाएँगी। और फिर आप हमें कहेंगे कैसी रेसिपी बताइए, पेट ख़राब कर दिया। पेट ख़राब तब होता है जब पकौड़ियों के अंदर बेसन कच्चा रह जाए। मट्ठे में डलकर ये पता भी नहीं चलेगा कि कच्चा रह गया है। आप खा जाएँगे मज़े ले लेकर के और फिर पेट गड़बड़ हो जाएगा। इसलिए पतला बेसन रखना है और धीमी आंच पर इन्हें धीरे धीरे तलना है, उलट पुलट करना है सुनहरा होने तक। बीच में आप चाहें तो एक पकौड़ी को तोड़कर देख लीजिए, अंदर कोई गांठ तो नहीं है, अंदर से पूरी तरह पक गई है, कच्चा बेसन तो नहीं है। देखिए धीरे धीरे इन्हें तलना है, बीच बीच में इसको उलट पुलट भी करते रहना है लगातार और हल्का सुनहरा होने तक इसे तलना। आप देख ही रहे हैं कि ये पकौड़ियाँ एकदम जालीदार पकौड़ियाँ बनी हुई, इसमें ऊपर से ही जालियाँ दिखाई दे रही हैं, अंदर तक इसमें ऐसे ही जाल बना हुआ है। अगर ठोस रह गई है तब इसमें मट्ठा एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा और वो मज़ा नहीं आएगा। और लीजिए अब सारी पकौड़ियाँ जो आपने तली हैं इन्हें सीधे सीधे गरम गरम पकौड़ियों को डाल दीजिए मट्ठे में। ये पकौड़ियाँ और सीधा इन्हें डाल दिया मट्ठा। आहा हा, थोड़ा सा इन्हें चला दीजिए। अभी ये खाने के लिए एकदम से तैयार नहीं होती, लगभग लगभग एक घंटा दो घंटा इसे लगता है जब ये मट्ठा एब्जॉर्ब कर लेगा सारा।
ये देखिए, दो घंटे से ऊपर हो चुका है। आप देख रहे हैं पकौड़ियाँ बड़ी बड़ी हो गई हैं। इन्होंने मट्ठा बहुत बढ़िया से एब्जॉर्ब कर लिया, मट्ठा भी गाढ़ा गाढ़ा सा हो गया है। सर्व करने के लिए आपने सिंपली इन्हें बाउल में निकालना है एक पकौड़ियाँ, पकौड़ियों के साथ थोड़ा सा मट्ठा भी रखिए और इसके ऊपर आपने सजा देने हैं प्याज के छल्ले। प्याज को छल्ले ही बनाकर इसके ऊपर आपने सजाना है। छल्ले ही इसके ऊपर बढ़िया लगते हैं। आप इस पर चाहें तो मट्ठे के ऊपर ज़ीरे का छौंक भी लगा सकते हैं, थोड़ा सा टेस्ट और बढ़िया हो जाता है। और अब इसके ऊपर डाल देते हैं सुनहरी सौंठ, आम से बनी हुई, कच्चे आम से बनी हुई, बहुत ही tasty होती है। इमली की सौंठ से ज़्यादा tasty होती है और ये गला भी ख़राब नहीं करती। इस सुनहरी सौंठ की रेसिपी भी आपको मिलेगी इसी चैनल पर। Veg वाली प्लेलिस्ट में देखिए, किसी भी तरह से आप इसे सौंठ को यूज़ कर सकते हैं। आहा हा, कितनी सुंदर है इस टाइम, ये ऐसा लग रहा है कि अभी इसे निकाल कर खा रहा हूँ। मट्ठे के साथ बनी हुई बेसन की पकौड़ियाँ। और दोस्तों, जब कच्चे आम की सौंठ की हमने ज़िक्र किया है तो फिर कच्चे आम की सौंठ, ये देखिए सुनहरी सौंठ, ये दही बड़ों पर डालकर दिखा रहे हैं आपको, एकदम ट्रांसपेरेंट होती है, एकदम tasty होती है, बहुत ही बढ़िया वाली। और ये भी कच्चे आम की एक बहुत बढ़िया रेसिपी है। मार्केट का जैम, जेली सब कुछ इसके सामने फेल है। ये है कच्चे आम की चटनी सिरके के साथ बनी हुई, पराठे के साथ इसका कॉम्बिनेशन जिसे कहते हैं जहर, गजब, गदर। आम की चटनी, कच्चे आम की चटनी सिरके वाली। और कच्चे आम का एक और बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया टेस्ट है, ये है आम का पना। पन्ना भी बोलते हैं इसे, पना भी बोलते हैं। पना एक्चुअली रियल नेम है पना, बोलते हैं अक्सर पन्ना है। और बनाना इसका आसान, दो मिनट में सर्व होने के लिए तैयार हो जाता है। एक बार बनाइए, साल भर तक रखिए। और ये आम का मुरब्बा, दो तरह से मुरब्बा बना रहे हैं हम, एक वैसा जैसा आप मार्केट से लाते हैं और एक मार्केट वाले से सौ गुना ज़्यादा बढ़िया, tasty, सुंदर और पौष्टिक। और जब मुरब्बे की बात हो रही है तो ये फिर ये है सेब का मुरब्बा। इस बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा आने वाले जाड़ों में। ये आपका बनाया हुआ सेब का मुरब्बा मार्केट वाले मुरब्बे से ज़्यादा tasty और न्यूट्रिशियस है, पोषक है। एक और बहुत बढ़िया Dish है ये, आजकल लौकी आ रही है, केवल दस रुपये किलो की लौकी आ रही है। 2020 का समय, लॉकडाउन का समय चल रहा है ये, और लौकी से बनाई है बहुत ही सुंदर, बहुत ही tasty Dish. हमने इसे नाम दिया लौकी के छल्ले। पूरा यूट्यूब पर पूरी दुनिया में कहीं नहीं है ये रेसिपी। और इस समय आ रही है बढ़िया क्वालिटी की अरवी। अरवी की एक बहुत ही प्यारी, बहुत ही नायाब Dish है ड्राई Fry अरवी। अपने मेन कोर्स में आप इसे ऐड कर सकते हैं।
ये आपकी अरवी की एक और बहुत बढ़िया रेसिपी है, ये है खड़े मसाले की अरवी। खड़े मसाले की अरवी बहुत ही बढ़िया होती है, बहुत बनाना इसका बहुत आसान। अरवी के साथ साथ आ रही हैं इस समय बहुत बढ़िया क्वालिटी की भिंडियाँ। ये है तिरंगी चिली भिंडी, लाल हरी सफ़ेद तिरंगी चिली भिंडी, Spicy, बहुत बढ़िया taste है इसका। दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी रेसिपी तुरंत मिल सके। दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए। सब्सक्राइब करने में, शेयर करने में, लाइक करने में कुछ भी खर्च नहीं होता, ना कोई डेटा और ना कोई और चार्जेस। शुक्रिया।
ऑडियो चल रही थी।